नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके चैनल पर मैं हूँ डॉक्टर अनमोल कुमार आज हम बात करेंगे एक ऐसे होमेपेथिक टॉनिक के बारे में जो बहुत ही स्वास्त वर्धक है और दोस्तों उन लोगों के लिए खास है जो अच्छा खाते पीते हैं लेकिन उन्हें लगता नहीं है सरीर लगना जो हम कहते हैं कि हम तो अच्छा खाते हैं डॉक्टर साइब बहुत अच्छा खान पान है मेरा लेकिन फिर भी मेरे सरीर में मांस नहीं चड़ता है मुझे हमेशा कमजोडी महसूस होती है इसका एक कारण होता है दोस्तो जो आप खाना खाते हैं वो आपके सरीर में अवसोसित नहीं होता है जो हमारे सरीर का absorption capacity होता है वो कम रहता है जिसके कारण आप जो postic आहर लेते हैं वो postic आहर में जो ड्रेयेंट्स है जो पोसक तत्व हैं वो आपका सरीर जो है अवसोसित नहीं कर पाता है जिसके कारण आपके सरीर में ग्रोथ नहीं दिखता है आप दुबला पतला रह जाते हैं आपके मांस पेस्यों में बढ़त नहीं होती है आप में ताकत की कमी रह जाती है जी हाँ दोस्तों आज मैं एक ऐसे होमेपेथिक टोनिक के बारे में बताऊंगा जो आपको अगर आप अच्छा खाते पीते हैं तो दोस्तों आपको ताकत प्रदान करेगा ये और आपके स्व पुर्ण परिवार के लिए एक बहुत ही उपयोगी टोनिक है दोस्तों यह जो माल्चोमीन टोनिक है यह आपके अबसोशन किरिया को बढ़ा देता है आपके भूप को जगा देता है और आपके भोजन में जो पोशक तत्व है उसे सरीर में गरहन करा कर दोस्तों आपके सर अजिपशन है दोस्तों, उसका जब हम अधन करेंगे तो आपको यह बात समझ में आ जाएगी दोस्तों इसमें खास करके जो दवाईयां दी गई हैं वो दोस्तों हमारे स्वाष्ठ के लिए, हमारे भूख के लिए, हमारे लीवर के लिए बहुत ही उप योगी है हम जो खाना खाते हैं अगर वो समुची धंग से बचता है हमारे सरीर में अवसोसीत होता है तो हमें वा अवस्षप पैदा करेगा और हमें ताकत भी देगा हमारे सरीर के परतेक अंग को मजबूत भी करेगा दोस्तो इसमें जो दवाईयां है अलफा अलफा मदर टिंचर में है अलफा अलफा क्यूँ दोस्तो यह दवा जो है सरीर को हिस्ट बुस्ट करने के लिए जाना जाता है और यह बहुत ही खास दवा एवेना सेटेवा क्यूँ यह हमारे नसों को मजबूती परदान करता है विदानिया सोमनी फेरा दोस्तो जिसे हम लोग अस्वगंधा कहते हैं यह संपुर्ण सरीर के लिए ताकत परदान करने वाली दवा होती है गरेनेटम क्यूँ है जो की खास करके दोस्तो किर्मी जैसे लक्षन जो होते हैं हमारे विटामिन को खा जाते हैं हमारे वोशक तक्वों को जो किर्मी जो है वो खा जाते हैं उसे या दूर करने में सक्षम दवा है गरेनेटम क्यूँ बच्चों में भी या एक बहुती खास दवा है दोस्तो इसमें जिंसेंग क्यूँ है जिनसें क्यूँ जो हमारे सरीर में vital nutrients परदान करते हैं जो हमारे सरीर में वीचालीटी परदान करता है इसमें syncona of insinalis जो है एक liver remedy है जो gas पाचन क्रिया में मदद करता है इसमें दोस्तो निकोलम metallicum है इसमें phyram phosphoricum है जो कि कह सकते हैं कि phyram metallicum जो है कि दोस्तो हमारा hemoglobin का निर्मान करता है ये 2X में इसमें काली phosphoricum है 3X में इसमें दोस्तो निकोलम metallicum 6X में है ये सारी दवाईयां जो हैं दोस्तो मुख्य तोर पर हमारे hemoglobin को बढ़ने में हमारे सरीर के नसों को नर्वस सिस्टम को मजबूती परदान करने में और हमें कामनेस लाता है काली phosphor जो है अनिद्रा की जो सिकायत होती है उसे दूर करने के लिए जाना जाता है इस तरह से अगर आप अच्छा खाना खाते हैं और अच्छे से नींद लेते हैं तो दोस्तो आपको वजन बढ़ना निश्चित हो जाता है आपका सरीर का वजन बढ़ेगा आपका सरीर मजबूत होता है इसमें दोस्तो गुलकोज भी दिये हुए है माल्ट एक्स्ट्रेक्ट भी दिये हुए है इस तरह से यह जो टॉनिक है आपके लिए एक बहुत ही अच्छा टॉनिक है जो आपके संपुरुन सरीर के विकास के लिए एक पुरुन टॉनिक के रूप में काम करेगा दोस्तो आईए जानते हैं इसके डोज के बारे में एडल्ट जो हैं दोस्तो जो 18 साल से उपर के हैं उनको इसका दो चमच खाना खाने के बाद दोस्तो सुबा और दो चमच रात खाना खाने के बाद लेना चाहिए आप इस टॉनिक को दो चमच टॉनिक को आप 4 चमच पानी में मिला लें और दोस्तों खाना खाने के आदा गंटा के बाद सुबा साम दो बार लें और दोस्तों जो बच्चे हैं 18 साल से कम उम्र के हैं उनको दोस्तों इसका एक एक चम्मच सुबा साम दो बार दो चम्मच पानी में मिलाकर खाना खाने के आदा गंटा के बाद लेना चाहिए आईए दोस्तों जान लेते हैं इसकी कीमत को और इसका जो ये quantity है ये 450 ml की tonic है 450 ml की tonic है और इसकी अभी जो कीमत है वो है 250 रूपी और दोस्तों इसके साथ आपको एक बहुती सुंदर स्टील का चम्मच मिलता है और दोस्तों आज के लिए इतना ही प्लीज लाइक और शेर माई वीडियो और सब्सक्राइब माई चैनल थैंक यू